नमस्कार दोस्तों, Bihar Express में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं खगड़िया से अलौली और कुशेश्वर स्थान रेलखंड के बारे में। कई सारे कमेंट आ रहे थे कि खगड़िया से कुशेश्वर स्थान जो लाइन है उस पर एक वीडियो बनाइए, तो उसी का एक अपडेट लेकर के आए हैं। लेकिन अपडेट कोई खास नहीं है। खगड़िया से अलौली तक जो है स्पीड ट्रायल हुआ था मई के महीने में ही, लेकिन ट्रेन जो है वो शुरू नहीं हो पाया। और तब जो बताया गया था, जब स्पीड ट्रायल हुआ था उस समय बताया गया था कि इस पर जो है अगस्त तक जो है ट्रेन शुरू कर दी जाएगी, लेकिन अगस्त तक छोड़िए, ये दिसंबर का महीना भी जो वो बीतने वाला है, लेकिन अब तक जो है इस पर ट्रेन जो है वो शुरू नहीं हुई है। उन्नीस सौ अंठानवे में शुरू हुआ ये रेल प्रोजेक्ट, जिसका नींव जो है वो तत्कालीन रेल मंत्री रामविलास पासवान ने रखी थी और 2003 में इसकी जो है शुरुआत की गई थी और इसको 2009 में कंप्लीट होना था। जिस समय इस प्रोजेक्ट को शुरू किया गया था उस समय इसका जो खर्च था वो एक सौ बासठ करोड़ था, लेकिन ये बढ़ करके 575 करोड़ से भी ज़्यादा हो चुका है। लेकिन अभी तक ये रेल परियोजना जो है वो पूरा नहीं हो पाया है। खगड़िया से अलौली और उसके बाद कुशेश्वर स्थान 44 किलोमीटर लंबा ये रेलखंड है, लेकिन उसमें महज 18 या साढ़े अठारह किलोमीटर ही अभी अब तक जो है वो पूरा हो पाया है खगड़िया से अलौली के बीच। स्पीड ट्रायल के बाद जो है माल गाड़ियों का रास्ता जो है वो साफ़ हो गया था, माल गाड़ियों का आना जाना जो है वो शुरू हो गया था और बताया गया था कि अगस्त के महीने में इस पर ट्रेन का परिचालन जो है वो होगा, लेकिन अगस्त के साथ साथ दिसंबर भी बीतने वाला है और बीत चुका है लगभग, और अब तक जो है ये इस रेल परियोजना पर जो है काम ठीक ढंग से नहीं किया गया है और इसको अनदेखी की गई है, जिसकी बड़ी वजह ये है कि राशि का अभाव हमेशा इस इस रेलखंड पर जो है वो रहा है, जिसके कारण ये रेल प्रोजेक्ट जो है वो पूरा नहीं हो पाया है अब तक। तो अभी भी लंबा इंतज़ार है। खगड़िया से अलौली तक स्पीड ट्रायल हो चुका है, लेकिन उस पर ट्रेनें जो है वो नहीं मिली है। और अलौली से कुशेश्वर स्थान उस पर भी आगे जो है बताया जा रहा है कि काम तो चल रहा है, लेकिन वो रफ्तार नहीं है, वो तेज़ गति नहीं है, कछुए की चाल जो है वो काम चल रहा है। तो देखना होगा कब तक ये पूरा होता है, क्या होता है, ये देखने वाली बात होगी। तो दोस्तों ये थी खगड़िया से अलौली और कुशेश्वर स्थान रेलखंड की कुछ अपडेट जो मैंने आपको बताया। हालांकि इसमें कोई खास अपडेट था नहीं, इसलिए इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो ज़रूर लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। तो चलिए हम मिलते हैं किसी और अपडेट के साथ, तब तक देखते रहिए Bihar Express यूट्यूब चैनल।